Hello everyone, now we are going to start cell cycle, which is one of the most important topic in cell biology. Cell biology में सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक जो हमारा सेल साइकिल है, और इसके अलावा भी इम्पोर्टेंट टॉपिक, लेकिन ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन बहुत आते हैं हमारे। किससे? सेल साइकिल से। तो सेल साइकिल जो हमारे दो पार्ट में डिवाइड है, एक Interphase में है, एक एम फेज़ में है। Interphase में मेनली एक प्रिपरेटरी फेज स्टार्ट होता है जिसके अंदर सेल प्रिपेयर होता है डिवीज़न के लिए, और फिर जो एम फेज होता है वो डिवीज़न फेज है, माइटोटिक फेज होगा जहाँ पे सेल डिवाइड करेगा। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं डिस्कस करना सेल साइकिल है क्या और सेल साइकिल किन स्टेजेस से पास ऑन होता है और कंप्लीट होता है। तो फर्स्ट सेल साइकिल में हमें गिवन है all the process occur in coordinated manner to avoid error. Cell cycle जो कंप्लीट हो रहा है, बताया कि अभी Interphase और एम फेज दो डिफरेंट पार्ट में जो है हमारा सेल साइकिल कंप्लीट होगा। अब ये जो सेल साइकिल चल रहा है वो काफ़ी कोऑर्डिनेटेड मैनर में चल रहा है, और कोऑर्डिनेटेड मैनर में चलने का मेन पर्पज़ ये है कि जब ये कंप्लीट हो या जब चल रहा हो तो इसमें कोई एरर ना आए। क्यों? इन केस अगर इसमें कोई एरर आया तो वहाँ पे एबनॉर्मेलिटी कॉज हो जाए, वहाँ पे क्या होगा, एबनॉर्मेलिटी कॉज हो जाएगी और उस एबनॉर्मेलिटी से कोई ना कोई डिसऑर्डर क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगा बॉडी के अंदर। ये बिफोर बर्थ भी स्टार्ट होता है, ड्यूरिंग फीटस फॉर्मेशन स्टार्ट होता है, ठीक। और फीटस फॉर्मेशन हुआ तो वो जो बेबी होगा उसके अंदर वो टिल डेथ तक रहेगा, उसके अंदर वो एबनॉर्मेलिटी। उसके साथ साथ इन केस अगर वो एबनॉर्मेलिटी लीथल नहीं हुआ, कुछ हमारी एबनॉर्मेलिटीज़ लीथल होती हैं, कुछ नॉन लीथल होती हैं। लीथल हुआ तो फीटस वो ग्रो ही नहीं करेगा, और वहीं नॉन लीथल हुआ तो फीटस ग्रो करेगा। बट उसके साथ साथ एक और प्रॉब्लम आएगी कि वो कैपेबल होगा मैं भी इनहेरिट करने में। क्या होगा? कैपेबल होगा इनहेरिट करने में, जिससे कि वो एरर जो है आने वाली जनरेशन्स में भी ट्रांसफ़र होगा। तो हमारा अगर सेल साइकिल एक कोऑर्डिनेटेड मैनर में चलता है और कोई एरर नहीं आता तो एक नॉर्मल कंडीशन होगी और यूजफुल भी होगी। All cell events occur in cyclic manner like duplicate its genome, synthesis of the other constituent of the cell and divide into two daughter cell. तो दो चीज़ें यहाँ होगा, एक तो अपना जीनोम जो है, अब जीनोम क्या होता है, जीनोम होता है टोटल कॉन्स्टिट्यूएंट डीएनए का जो प्रेजेंट है एक सेल के न्यूक्लियस में, वो उसका जीनोम हो गया। तो क्या करेगा, सबसे पहले उसने जीनोम मतलब डीएनए अपना डुप्लीकेट करेगा, उसके अलावा जो अदर कॉन्स्टिट्यूएंट हैं सेल के, या सेल के ऑर्गेनलीज हैं, उनको वो फॉर्म करेगा और उसके बाद एक से दो सेल में डिवाइड हो जाएगा। और ये पूरा जो प्रोसेस है, इसी पूरी प्रोसेस को हम टर्म देते हैं दैट इज़ सेल साइकिल. और सेल साइकिल में मेनली हो क्या रहा है, डीएनए रेप्लिकेशन हो रहा है, सेल ग्रोथ हो रही है, ये मेजर पार्ट है। ये चीज़ क्या है, मेजर पार्ट है, पार्ट है सेल साइकिल का। अब नेक्स्ट डिस्कस करना स्टार्ट करें इसी में कि सेल साइकिल में हमें जो देखने को मिल रहा है यहाँ पे, क्या देखने को मिल रहा है, एक तो मिल रहा है यहाँ पे कि आ, जो हमारा फेज वाइज साइकिल है वो गिवन है। साइकिल हमारा बिगिन हो रहा है यहाँ पे, साइकिल जहाँ बिगिन होता है वो हमारा जी वन स्टेज बोलते हैं, ठीक। और उससे पहले इसको डिस्कस करने से पहले एक और डिस्कस करते हैं कि साइकिल हमारा यहाँ से लेके हमारा यहाँ तक हमारा एक सिंगल फेज है। उसके बाद हम बात करें यहाँ से यहाँ, यहाँ से जो यहाँ तक का प्रोसेस है वो हमारा कौन सा है, वो हमारा एम फेज है। तो यहाँ से एक और चीज़ देखने को मिलती है, देखने को ये मिल रही है कि सेल साइकिल का most of the most of the time जो है वो किसे कंप्लीट करने में हो रहा है, इंटरफेस में कंप्लीट हो रहा है। और बहुत लिटिल टाइम में सेल डिवीज़न कंप्लीट करेगा और एक से दो हो जाएगा। जैसे यहाँ से देख रहे हैं आप कि सेल जी वन फेज एक हमारा एस फेज है, फिर जी टू फेज है। ये तीनों जो फेजेज हैं एक प्रिपरेटरी फेज है कि सेल डिवाइड होने के लिए उसे क्या-क्या चाहिए उसके लिए व्यवस्थित हो, और वो व्यवस्थित होने के बाद एम फेज में चला जाए और वहाँ सडनली जो है कंप्लीट हो जाए। जैसे सिंपली एक बैक्टीरियल सेल की बात, जैसे यहाँ एग्जांपल लिया है मैंने, ई कोलाई बैक्टीरिया का एग्जांपल लिया, bacteria E coli take twenty minute to complete its life cycle. अब इसे इसका, इसका जो ट्वेंटी मिनट है कंप्लीट करने में लाइफ साइकिल में, वो यहाँ से लेके यहाँ तक जो है ये एटीन मिनट लगते हैं इसे, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में, सॉरी यहाँ तक पहुँचने में, जी टू तक के एंड तक पहुँचने में एटीन मिनट लगते हैं, और लास्ट टू मिनट जो बचे उसके अंदर ये अपना एम फेज कंप्लीट करता है। क्लियर। सेम ऐसे जो हमारे पास ह्यूमन सेल की बात करें जो कि ट्वेंटी फोर आवर में कंप्लीट होता है, एक सिंगल सेल डिवाइड करता है, अगर डिवाइड कर रहा है, क्योंकि ह्यूमन में कुछ डिवाइडिंग सेल्स होते हैं, कुछ नॉन डिवाइडिंग सेल्स होते हैं, और कुछ कंडीशन पे डिवाइड करते हैं। तो जो डिवाइडिंग सेल, जैसे मैंने मेनली स्किन सेल की बात करें, वो कंटिन्यूस डिवाइड करते रहते हैं। तो इनका जो ट्वेंटी फोर आवर का टाइम पीरियड है, इसमें से नाइन्टी परसेंट जो टाइम है वो इंटरफेज में यूटिलाइज हो जाता है, और जो टेन परसेंट बचा उसमें एम फेज आता है आपका। ठीक। तो ये हमारे पास तीन एग्जाम्पल लिए हैं कि ह्यूमन सेल जो है वहाँ पे डिवाइड करेगा ट्वेंटी फोर आवर में, वहीं ईस्ट में एक सेल जो है डिवाइड करने का टाइम लेगा नाइन्टी मिनट, और बैक्टीरिया में जैसे एग्जाम्पल लिया ई कोलाई का, वो ट्वेंटी मिनट में एक से दो सेल में डिवाइड हो जाएगा। अब जो फेजेस की बात की, पहले ही बताया था कि सेल साइकिल है, और सेल साइकिल में फेज है, एक Interphase है, एम फेज है। Interphase बताया भी पीछे कि प्रिपरेटरी फेज होगा और एम फेज क्या होगा, डिवाइडिंग फेज होगा।
अब Interphase जो है वहाँ पे एक्चुअली होता क्या है वो बात करें। Interphase it is the preparatory phase of the cell cycle. ये सेल साइकिल जो दो पार्ट में डिवाइड किया पीछे हमने, Interphase और एम फेज, उसमें Interphase जो है प्रिपरेटरी फेज है। No actual division occur here, यहाँ पे कोई भी डिवीजन नहीं होगा, कोई डिवीजन नहीं होगा। And longest phase of the cell cycle, ये क्या होगा, लॉन्गेस्ट फेज होगा हमारी सेल साइकिल का, and account 95% of the duration of cell cycle. 95% Duration जो होगा किसका होगा, अराउंड, एग्जैक्ट कंफर्म नहीं है, सभी में नहीं अप्लाई क्योंकि डाइवर्सिटी हमारे पास प्रेजेंट है। तो 95% में क्या होगा, Interphase चलेगा, और जो 5% बचा या 10% 15% बचा उसमें हमारा एम फेज चलता है। तो यहाँ ड्यूरेशन ऑफ सेल साइकिल जो है उसका जो मोस्ट ऑफ द पार्ट जो है उसमें Interphase चलेगा, कुछ टाइम जो है हमारा चलेगा एम फेज। अब नेक्स्ट यहाँ पे जो फेजेस की बात की है Interphase की, Interphase को हमने थ्री फेजेस में डिवाइड किया है। एक हमारा जी वन फेज है, एक हमारा एस फेज है एंड दूसरा हमारा जी टू फेज है। जी वन फेज जो है एक हमारा फेज, ऐसा फेज जहाँ पे सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है कि वो डिवाइड कर पाए। एस फेज को सिंथेटिक फेज बोलते हैं हम, एस फेज को सिंथेटिक फेज बोलते हैं। और सिंथेटिक फेज में क्या होता है कि हमारा जो जेनेटिक मटेरियल जो इंफॉर्मेशन कैरी करता है वो हमारा डबल हो जाता है। जैसे हमारे पास पेड़, जनरली हमारे पास पेड़ में होते हैं कि अगर हमारे पास टू एन प्रेजेंट है तो ये टू एन ही रहेगा, लेकिन यहाँ टू सी प्रेजेंट था तो हमारा कंसंट्रेशन क्या हो जाएगा, फोर सी हो जाएगा। प्लॉइडी नंबर चेंज नहीं होता लेकिन कंसंट्रेशन चेंज होती है। कैसे होती है अभी आगे डिस्कस करेंगे। फिर दूसरी बात करें हम यहाँ पे कि जी टू फेज जो हमारा है, जी टू फेज शॉर्ट होगा as compare to G one S phase और जी टू फेज। सबसे लॉन्गेस्ट फेज हमारा एस फेज होगा, फिर जी वन फेज होगा, लॉन्गेस्ट फेज ये होगा हमारा, फिर हमारा जी वन फेज होगा और फिर हमारा जी थ्री फेज होगा। लेकिन जो भी वन टू थ्री में ऑर्डरली यहाँ पे गिवन था, ये किसके अकॉर्डिंग, ये ऑर्डर जो सेल साइकिल मूव ऑन हो रहा है, पहले जी वन फेज फॉलो होगा, फिर एस फेज फॉलो होगा, फिर जी टू फॉलो होगा। लेकिन टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग, टाइम पीरियड की बात करें तो टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग हमारा सबसे लॉन्गेस्ट फेज जो होगा एस फेज होगा, देन जी वन फेज होगा और फिर उसके बाद क्या होगा, जी टू फेज होगा। क्लियर, ये हो गया हमारा जो है Interphase. उसके साथ साथ हम एक डायग्राम गिवन यहाँ डिस्कस कर सकते हैं क्योंकि ये डायग्राम आगे मैंने इंक्लूड नहीं किया हुआ है। तो यहाँ पे हमारा जैसे गिवन है, ये हमारा जी वन फेज हो गया, एस फेज हो गया, जी टू फेज हो गया, और पाई चार्ट के अकॉर्डिंग देखोगे तो यहाँ पे जो है आपका सबसे ज़्यादा टाइम किसमें लग रहा है, नाइन्टी परसेंट। अगर पाई चार्ट के अकॉर्डिंग देखोगे तो नाइन्टी परसेंट ये हो गया और ये जो है मोस्ट ऑफ द पोर्शन यहाँ पे कवर हो गया, अराउंड वन ट्वेंटी वन थर्टी का एंगल यहाँ बन रहा है। तो इसका मतलब शो कर रहा है कि एस फेज आपका मैक्सिमम होगा। फिर जी टू इन तीनों फ़ेज़ जो Interphase के उनमें से जी टू का सबसे कम दिखाई दे रहा है। ठीक, तो ये जो होगा फर्स्ट हमारा लेंथ टाइम पीरियड के अकॉर्डिंग एस होगा, फिर जी वन होगा, फिर जी टू होगा। और एम फ़ेज़ जो हमारा सबसे कम टाइम ले रहा है, तो यहाँ हमें माइटोसिस का एग्जाम्पल दिया, वो भी सर्टेन स्टेज फॉलो करेगा। जैसे वो फॉलो करेगा क्या, प्रोफेज फॉलो करेगा, metaphase, anaphase, telophase, then cytokinesis, उसके बाद वो एक सेल से दो सेल में कन्वर्ट होगा। ये जनरल हो गया। अब one by one stage discuss करना स्टार्ट करते हैं, और ये उससे पहले जो है किस किस तरह हमें दिखाई पड़ेगा Interphase के टाइम पे सेल। हमारे पास न्यूक्लियस अपीयर होगा, न्यूक्लियस अपीयर हो रहा है यहाँ पे, उसके साथ साथ सेंट्रियोल दिख रहे हैं, और सेंट्रियोल और सेंट्रोसोम दोनों एक ही हैं, पेड़ में प्रेजेंट है तो सेंट्रियोल हो गया। और उसके साथ aster formation, aster means star like formation हो रहा है, और स्टार लाइक फॉर्मेशन क्या है, जो फाइबर्स यहाँ से अराइज हो रहे हैं। ठीक, और क्रोमोसोम जो है क्रोमेटिन के फॉर्म प्रेजेंट हैं, धीरे धीरे वो क्रोमोसोम में कन्वर्ट हो रहे हैं। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया, न्यूक्लियर एनवेलप हो गया, ये न्यूक्लियस हो गया, और यहाँ सेंट्रोसोम प्रेजेंट है, सिर्फ प्लाज्मा मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। तो ये दोनों चीज़ बताते हैं कि डायग्राम किसका हो गया, ये डायग्राम हमारा हो गया एनिमल सेल का। नेक्स्ट और हमारा जो फेज है वो जी वन फ़ेज़ है, occur between mitosis and initiation of DNA replication. यहाँ क्या होगा, यहाँ माइटोसिस होगा, सॉरी ये माइटोसिस और डीएनए रेप्लिकेशन, मतलब कि एम फ़ेज़ और एस फ़ेज़ जो है उसके बीच का जो है हमारा वो क्या है, जी वन फ़ेज़ है। ठीक, तो ये कह रहा है कि माइटोसिस और इनिशिएशन, या एम फ़ेज़ और initiation of DNA replication, S phase में डीएनए रेप्लिकेशन होगा, उसके बीच का जो पोर्शन है वो हमारा क्या है, जी वन फ़ेज़ है। अब next in this phase cell is metabolically active. यहाँ पे क्या होगा, सेल मेटाबॉलिक एक्टिव होगा, मीन्स उनमें केमिकल रिएक्शंस होंगी, वो प्रिपेयर करेंगे सेल को कि वो डिवाइड डिवीजन के लिए आगे बढ़े। सेल का साइज ग्रो करेगा and due to the synthesis of protein. और सेल का साइज इंक्रीज क्यों कर रहा है, उसके पीछे क्या है, कुछ न्यू प्रोटीन सिंथेसाइज होंगे जो कि डीएनए रेप्लिकेशन में हेल्प करेंगे। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहाँ पे प्रिपरेशन हो रही है डीएनए रेप्लिकेशन, लेकिन डीएनए रेप्लिकेशन स्टार्ट नहीं हुआ है। कहाँ पे, जी वन फ़ेज़ में। अब एस फ़ेज़ की बात करें तो एस फ़ेज़ स्टार्टिंग में बताया था कि एस फ़ेज़ को सिंथेटिक फ़ेज़ बोलते हैं। यहाँ एक्चुअली होता क्या है, यहाँ डीएनए रेप्लिकेशन होता है और उसकी तैयारी जी वन फ़ेज़ में होती है। Amount of DNA will be double per cell. यहाँ पे अमाउंट ऑफ डीएनए जो है वो डबल हो जाएगा per cell. If the initial amount of DNA is 2C then it increase to 4C.
If the amount if the amount of DNA is 2C then it increase to 4C। कितना हो जाएगा, 2C था इनिशियली जी वन फेज में, तो ये क्या हो जाएगा 4C। सिर्फ कंसंट्रेशन बढ़ेगी, और कंसंट्रेशन बढ़ेगी क्यों, क्योंकि यहाँ पे जैसे क्रोमोसोम 1 है तो ये अपनी ही एक और कॉपी प्रिपेयर कर लेगा, क्रोमोसोम 2 है तो ये भी अपनी एक कॉपी प्रिपेयर कर लेगा, क्रोमोसोम 3 है तो ये भी अपनी एक कॉपी प्रिपेयर कर लेगा, क्रोमोसोम 4 है तो ये भी अपनी एक कॉपी प्रिपेयर कर लेगा। तो यहाँ क्या कर रहे हैं, सभी अपनी कॉपी प्रिपेयर कर लेंगे तो जो कंसंट्रेशन ऑफ डीएनए है वो हमारी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक। लेकिन यहाँ पे प्लॉइडी नंबर जो है वो चेंज नहीं होगा। अगर हमारा सेल एन है तो वहाँ प्लॉइडी नंबर एन ही रहेगा, टू एन नहीं हो जाएगा। टू एन था तो फोर एन नहीं होगा, हमेशा क्या रहेगा, टू एन ही रहेगा। क्लियर। तो ये जो है नहीं होगा हमारा, सिर्फ कंसंट्रेशन इंक्रीज होगी। अब यहाँ पे एस फेज और एस फे-, एस फेज और प्लांट का और एनिमल में यहाँ डिफरेंस है। प्लांट में हमें देखने को नहीं मिलेगा सेंट्रियोल। सेंट्रियोल जो है वो कहाँ मिलता है, एनिमल सेल मिलता है। तो सेंट्रियोल डुप्लीकेशन जो होगा वो कहाँ पे होगा, वो भी कहाँ होगा, वो हमें एनिमल सेल में दिखाई पड़ेगा। प्लांट में होता है तो ये सिर्फ हमारा डीएनए रेप्लिकेशन तक ही लिमिटेड रहेगा। तो ये एक मेजर डिफरेंस भी है एस फेज में प्लांट सेल और animal cell. G one S और जी टू फेज जो है वो सिमिलर हैं, बस डिफरेंस इतना है कि प्लांट में सेंट्रियोल नहीं होता तो वहाँ सेंट्रियोल डुप्लीकेशन वाली बात नहीं आएगी, लेकिन एनिमल में आएगी। अब यहाँ पे जो दे रखा है हमें कि क्रोमेटिन जो है Interphase में कैसे होते जाते हैं। पहले वो कुछ इस तरह थे, क्रोमेटिन कंडेंस फॉर्म में थे, फिर आप हाँ, फिर जो है ये बीड ऑन स्ट्रिंग मॉडल है कि जो वहाँ पे हिस्टोन प्रोटीन्स हैं वो क्या करते हैं, हिस्टोन प्रोटीन जो है क्रोमेटिन फाइबर्स को कॉइल करके रखते हैं और कंडेंस फॉर्म में रखते हैं। थर्ड की बात करें, थर्ड में जो कि कॉइलिंग थी, हिस्टोन प्रोटीन थे, ये रिमूव होना स्टार्ट हो गया। अब क्या हुआ, अब ये जो है जिगजैग या रॉड शेप स्ट्रक्चर फॉर्म करना स्टार्ट करेंगे और फॉर्म क्या करेंगे, क्रोमोसोम फॉर्म करेंगे। तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिखना स्टार्ट करेगा हमें लेट Interphase स्टेज में। अब लास्ट और जी टू लास्ट फेज जो बचा हुआ है Interphase का वो हमारा जी टू फेज है। यहाँ पे जो अदर नेसेसरी प्रोटीन्स हैं, अदर नेसेसरी प्रोटीन है जो कि एम फेज में हेल्प करेंगे, वो सारे के सारे हमारे जी टू फेज में फॉर्म हो जाएँगे और यहाँ सेल की ग्रोथ कंटिन्यू रहेगी। और सेल की ग्रोथ कंटिन्यू रहेगी किस टर्म में, प्रोटोप्लाज्मिक टर्म में, नंबर में नहीं होगा क्योंकि अभी cell divide start, division start ही नहीं हुआ। लेकिन जो प्रोटोप्लाज्म है सेल का उसमें जो है इंक्रीज देखने को मिलेगा कंटिन्यूअस हमें इस फेज तक।
क्लियर? तो ये हमारा जी टू फेज़ हो गया। अब जो लास्ट है हमारा एम फेज़ है। लास्ट हमारा क्या है, सेल साइकिल का एम फेज़ है। एम फेज़ में हमारे पास दो चीज़ें आती हैं, एक कैरियोकाइनेसिस आता है और दूसरा साइटोकाइनेसिस आता है। कैरियोकाइनेसिस में क्या होगा कि न्यूक्लियस डिवाइड करेगा, वहाँ पे न्यूक्लियस डिवाइड करेगा। न्यूक्लियस डिवाइड करने के बाद जो है, जो न्यूक्लियस डिवाइड करने के बाद एक से दो हो जाएंगे, जैसे ये हो गया हमारे पास एक न्यूक्लियस ये हो गया, दूसरा न्यूक्लियस ये हो गया। अब ये करेंगे क्या, करेंगे ये कि कुछ हाफ हाफ मटेरियल लेके जो है और ऑर्गेनली डिस्ट्रीब्यूट होके इक्वल अमाउंट में साइटोप्लाज्म और ऑर्गेनली जो है डबल फॉर्म हुए थे वो डिस्ट्रीब्यूट होके यहाँ से ये फॉर्म कर देंगे, दो सेल फॉर्म कर देंगे और साइटोप्लाज्मिक डिवीजन, डिवीजन हो जाएगा। उसके साथ साथ साइटोप्लाज्म में जो ऑर्गेनली है वो भी डिवाइड हो जाएंगे। क्लियर? तो इस तरह से जो है हमारा कंप्लीट हो जाएगा सेल साइकिल। अब सेल साइकिल कंप्लीट होने के बाद जो है पीछे हमने बात की थी ये इंटर कर जाए कहाँ पे, जी वन फेज़ में। लेकिन अब सेल टाइप कौन सा है इस पर डिपेंड करता है हमारा आगे की प्रोसेस कि जी वन कंप्लीट होगा या नहीं होगा। क्योंकि मेनली एनिमल सेल में बात करें या कुछ प्लांट सेल जो कि परमानेंट सेल्स हैं, उनमें होता क्या है कि वो जी वन में इंटर करने के बाद वो अरेस्ट हो जाएंगे, आगे डिवाइड नहीं करेंगे। कुछ होते हैं आगे डिवाइड करेंगे, जो आगे डिवाइड करेंगे जी वन उनका कंप्लीट होगा, एस फेज में जाएंगे, जी टू में जाएंगे, फिर से डिवाइड करेंगे। लेकिन इन केस अगर वो सेल हमारी डिवाइड नहीं हो रही है तो जी वन में इंटर करने के बाद वो आ जाए quiescent Stage में आ जाएगी। कहाँ पे? quiescent Stage में। अब quiescent Stage है क्या? quiescent Stage ये है कि ये कहता है कि some of the cell do not divide after the M phase. कुछ सेल में क्या है, उन्हें डिवाइड नहीं करना है एम फेज के बाद, तो ये करते क्या है, तो यही कुछ सेल जो है cell divide once after they will not divide till it get requirement of the organism. और डिवाइड क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि सेल या बॉडी जो सेल है ये, इसको ऑर्गेनिज्म की तरफ से या बॉडी की तरफ से कोई ऐसा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है एनवायरनमेंट की तरफ से कि इसको डिवाइड करना चाहिए। This kind of cell exit from the G one phase and perform all the life process and metabolic activity. जो भी इसकी लाइफ प्रोसेस है, मेटाबॉलिक एक्टिविटी वो परफॉर्म करेगा और वहीं पे अरेस्ट रहेगा और बाहर आ जाएगा, किसमें आ जाएगा quiescent Stage, जिसे जी नॉट या जी जीरो बोलते हैं। ठीक, यहाँ पे रहेगा till it get the information from the surrounding और on environment to go for cell division. और जैसे सेल डिवीजन के लिए इंफॉर्मेशन आएगी, जी नॉट जो है फिर से एक्टिव हो जाएगा जी वन फेज, और जी वन फेज में फिर से आने के बाद जी quiescent Stage से जी वन फेज में आने के बाद फिर से वो क्या करेगा, प्रोटीन सिंथेसिस करेगा, एस फ़ेज़ एस फ़ेज़ में इंटर करेगा, जी टू में जाएगा और एम फ़ेज़ करके सेल डिवाइड करेगा। क्लियर? तो यहाँ पे ये हमारा लास्ट टॉपिक हो गया किसका, सेल साइकिल का, और इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट हो गया। अब जो नेक्स्ट डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे हम, वो डिस्कस करेंगे माइटोसिस करेंगे, जहाँ पे हम जो उसका एम फ़ेज़ है जिसके अंदर डिफरेंट फेजेस थे हमारा metaphase, sorry prophase, metaphase, anaphase, telophase और उसके बाद साइटोकाइनेसिस। यहाँ पे क्या-क्या डेवलपमेंट होंगी ड्यूरिंग द सेल डिवीजन, वो सारी चीज़ें हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हम इसे कंक्लूड करते हैं।